बाईयों यार प्लीज आज़ीक बुरा ना वानना यार कूकि मैं na RS200 की बुराई करने वाला हूं मुझे खुद पसद नहीं इसकी बुराई करना क्योंकि मुझे बहुत पसंद है यह बाईक लेकिन करना पड़ेगा यार क्योंकि यार इसमें है कुछ कमिया है जो हमें जाननी चाहिए और RS200 एक लिजन बाइक है इसका fanbase अलग है इसको चाहने वाले अलग है इसमें बहुत सारी खूबियां भी है लेकिन जो कमिया है वो भी तो जानना ज़रूरी है तो अगर जितने भी भाई लोग 2030 में इसको लेने वाले है पहले तो मैं बता दूँ इसमें कोई भी अपडेट नहीं आया है जून तक हो सकता इसमें नए अपडेट आ सकते हैं ऐसा सुनने को मिल रहा है ठीक है लेकिन पहला पॉइंट मैं आपको गिनाता हूँ पहला पॉइंट है कि इसमें जो लोगों का जो रिलाइबिल्टी है मतलब जो भरोसा है ना इस बाईक के प्रती वो काफी अच्छा है लेकिन एक लंबे समय के लिए वो नहीं है आप मानिये चाहे मत मानिये ये कस्टमर रिव्यू के आधार पे मैं आपको बता रहा हूँ जो उपीनियन निकल के आता है ना लोग RS200 पे काफी यकीन करते हैं लेकिन एक लंबे समय के लिए अगर हम बोले ना तो उनका यकीन डगमगा आ जाता है ये पहला पॉइंट है दूसरा पॉइंट का है ना कि ये इसकी जो स्टाइलिंग है ये काफी डेटेड हो चुकी है अब देखिए लगती तो बहुत अच्छी है लेकिन हर समय कमपनी आपनी जो लेजन बाइक्स होती है उनमें कुछ नगुछ अपडेट्स वगरा करती रहती है जो कि RS200 के साथ बहुत समय से हो गया कि नहीं हो रहा है ठीक है तो ये आउट्डेटेड अप थोड़ी सी लगती है आप क्या कहते हैं कॉमेंट करिएगा अगली कमी में बताता हूँ वो ये है कि जो इसके साथ के राइवल्स है ना इसके साथ की जो 200 CC की फेरिंग बाइक्स हैं उनमें बहुत सारे फीचर्स आ चुके हैं बहुत सारे अपडेट्स आ चुके हैं लेकिन अभी तक RS200 उनके अपेक्छा काफी पीछे है ऐसा मुझे लगता है ठीक है अगला पॉ क्वालिटी है material quality वो मुझे उतनी impressive नहीं लगती है वो cheap लगती है और यह मैं नहीं मतलब आप जाकर इसका review कहीं पर देखिए मतलब YouTube review मत देखिएगा आप जाकर कहीं review इसका पढ़िए कोई blog जाकर पढ़िए आप देखेंगे ना हर जगे यह चीज आई है कि जो material यूज क करता हूँ वह है no sleeper clutch भाइया 200cc की बाइक है powerful बाइक है fairing segment की बाइक है दिखने में भी काफी अच्छी है लेकिन sleeper clutch का है नहीं है बहुत ज़रुत पड़ती है sleeper clutch की हम छठे gear में होते हैं अचानक समय down shifting करनी पड़ती है हमें पहले दूसरे gear में आना पड़ता है तो वहा भी धिर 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 कम करते रहो मैं तो पता चला कर डाइट अगर छटे से दूसरे पर आ गए ना और क्लच ऐसे छोड़ा भक से मारे की बाई की तम मुह के बल गिर जाएंगे चीक है तो sleeper clutch बहुत जरूरी है और मुझे लगता है कि अगले update में कुछ आये चाहाए ना लेकर sleeper clutch जरूर रहेगा ठीक है तो ये सारे updates जो है मैंने आपको बता है माफ करिए का update नहीं ये सारे disadvantage मैंने आपको बता है ये सारी कमिया मुझे RS200 में लगती है आप क्या कहते हैं आप comment करके बताईएगा और कोई भी अकर और भी कमिया है ना फटा फट कमेंट करिए या अगली वीडियो में ध्यान रखिएगा आपना जय हिंद